हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आज मैं लाया हूं आप लोगों के लिए एक बहुत शॉर्ट वीडियो जिसमें May 22 के सारे Amendment का मैं आप Amendment आपके सामने बताऊंगा और उससे आपका Amendment खत्म हो जाएगा। दोस्तों ये वीडियो छोटा इसलिए होगा क्योंकि इसमें किसी भी तरह का रिविजन या कॉन्सेप्ट डिवीजन डिस्कशन नहीं होगा। फटाफट मैं आपको बताता हूँ कहाँ क्या नोट करने हैं, आप फटाफट नोट कर लो और आपका Amendment का काम खत्म हो जाएगा। बहुत ज्यादा समय डालने की जरूरत नहीं है Amendment में। शुरू करने के पहले एक हम्बल रिक्वेस्ट है, बटन लाइक बटन पे क्लिक कर देना ताकि मैं और नई ऑडियंस तक पहुंच पाऊं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना ताकि उन लोगों को भी पता चल जाए कि एक चैनल है जिसमें पूरा सोल्यूशन मिल जाता है। सर सुनिए, सर सुनिए क्या बताने वाला हूं मैं आपको कंपनीज एक्ट का और इकोनॉमिक Law का आप और सिक्योरिटीज Law के Amendment. बहुत ज्यादा Amendment नहीं है सर, तो बहुत ज्यादा आपको हो हल्ला नहीं करना है। और आपके पास अगर मेरे लेटेस्ट समरी नोट्स हैं तो उसमें ऑलमोस्ट सारे अमेंडमेंट्स हैं, लेकिन बहुत सारे अमेंडमेंट्स नहीं भी हैं, तो मैं आपको बता देता हूं क्या है Amendment और कहां से आपको क्या करना है। सबसे पहले सर कंपनीज एक्ट के बारे में शुरू करते हैं। कंपनीज एक्ट में सेक्शन 173 करके जो सेक्शन है जो बोर्ड मीटिंग के बारे में बात करता है, वहां पे पांच ऐसे टॉपिक्स थे जो पहले कहते थे कि तुम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से नहीं कर सकते। अब वो पांच टॉपिक पूरे के पूरे डिलीट हो गए। मतलब हर चीज अगर आप चाहो, जैसे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट डिस्कस करना, एनुअल रिपोर्ट फाइनल करना, कोई भी चीज अगर चाहो आप, तो उसको आप कहां पे डिस्कस कर सकते हो? वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से डिस्कस कर सकते हो। जब पांच चीजें डिस्कस कर सकते हो तो वो प्रोविजन हट गया है और उससे रिलेटेड जहां जहां पे भी चेंजेस आएंगे, जैसे कि कुछ आंसर्स थे जहां पे वो पांच लोगों को कंसिडर किया है, पांच चीजों को कंसिडर किया है, वो सारे आंसर्स काट दो, कॉन्सेप्ट क्लियर कर लो कि वो पांच चीजें कुछ भी ऐसी नहीं है जो मीटिंग में नहीं डिस्कस हो सकती, अब सारी चीजें वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में डिस्कस हो सकती है। ठीक है, that provision is omitted. आपके नए, और मैं आपको ना वीडियो के साथ साथ ये भी बता दूंगा जो आपका नया वाला समरी नोट्स है उसमें क्या एक्शन लेना है, तो आप एक्शन ले सकते हो। कोई एक्शन नहीं सर, ये चेंजेस बराबर हो चुका है। सेक्शन 393A आपका जो कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया होता है उसमें इन्होंने एक एक्सेप्शन दिया है सर। एक सेक्शन 393A करके बनाया है जिसने सेंट्रल गवर्नमेंट को कुछ, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कुछ कंपनीज को बोला कि आपको फॉरेन कंपनी वाला, ये जो कंपनीज इनकॉर्पोरेटेड आउटसाइड इंडिया वाला प्रोविजन है, जो चैप्टर है, वो एप्लीकेबल नहीं होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या बोला कि कुछ फॉरेन जो फॉरेन कंपनी और company incorporated outside India whether or not having a place of business in India वाला प्रोविजन है वो नहीं एप्लीकेबल होगा किसको? In so far as they related to offering of securities related to prospectus or incidental matter and IFSC set up under section 18 of the SEZ. Sir, हर वो चीज, हर वो हर वो कंपनीज जो सेक्शन 18 ऑफ SEZ में जो IF, IFSC में सेटअप हुए हैं sir, international financial service centre से रिलेटेड एग्जेम्पशन है, वहां पे जो लोग भी कंपनी सेटअप हुए हैं ना, उनको फॉरेन कंपनी का प्रोविजन नहीं एप्लीकेबल होगा, भले वो ऑफरिंग ऑफ सिक्योरिटी से रिलेटेड हो या प्रोस्पेक्टस से रिलेटेड हो या किसी भी मैटर से रिलेटेड हो, उनको ये चैप्टर के प्रोविजन एप्लीकेबल नहीं होंगे। इतना बड़ा इंपॉर्टेंट प्रोविजन नहीं है, पर अगर आप चाहो तो नोट्स में सेक्शन 393A में मैंने लिखा है, मेरे समरी नोट्स में 393A लिखा हुआ है, उसमें आप ये जो पर्पल वाला कलर है बस इतना लाइन ऐड कर दो कि पहले से एक्ट ने पहले से पावर दे रखा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट तुम ना एग्जेम्प्ट कर सकते हो, उन्होंने पावर यूज किया और बोले भैया हम ना इन लोगों को नहीं लगाना चाहते, किनको, जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर है अंडर सेक्शन Under section 18। अब सर ये सेक्शन 150 में एक इंपॉर्टेंट Amendment है, इंपॉर्टेंट कितना है वो मैं नहीं बता पाऊंगा क्योंकि पिछले वाले अटेम्प्ट में 150 का क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, तो रिलेटिवली कम हो जाता है इंपॉर्टेंस, लेकिन फिर भी Amendment है तो पता नहीं क्या होगा। अब सर जो हमारा online self online proficiency self assessment test वाला एक कॉन्सेप्ट होता है, जब आप इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होते हो और अगर आपको डेटा बैंक में अपना नाम चढ़ाना है तो आपको वो टेस्ट देना होता है, पर आपको वो टेस्ट देना नहीं होगा अगर आप कुछ क्राइटेरियाज मीट करते हो। क्या क्राइटेरियाज मीट करते हो? जैसे कि अगर आप डायरेक्टर हो या की मैनेजरियल पर्सन हो, कहां पे अगर आप डायरेक्टर या की मैनेजरियल पर्सन हो जो लिस्ट था लिस्टेड कंपनी में या फिर बाहर कोई लिस्टेड कंपनी हो जिसका पेड अप शेयर कैपिटल ज्यादा है, तो वैसा लिस्ट था। अगर उन लिस्ट में 3 साल या उससे ज्यादा अगर डायरेक्टर या की मैनेजरियल पर्सन हो तो एप्लीकेबल नहीं होगा आपको। सर उसमें जो बी और सी पॉइंट था ना, बी पॉइंट को इन्होंने थोड़ा सा अमेंड कर दिया, बिल्कुल भी मटीरियल Amendment नहीं है, एकदम इररिलेवेंट सा Amendment है। उन्होंने बस लैंग्वेज थोड़ी चेंज कर दी, एक बार आप पढ़ के देख लो, वो लैंग्वेज बस थोड़ी सी चेंज की है, आपको कोई मटीरियल Amendment नहीं है। ये आपको अपने नोट्स में ऐड करना पड़ेगा और इसको डिटेल में मैंने मेरे रिविजन वीडियो में समझा दिया है। उसके बाद सर इन्होंने नीचे एक और प्रोवाइजो अमेंड किया जिसमें इन्होंने बोला कि भैया चार्टर्ड अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी और जो कॉस्ट अकाउंटेंट होते हैं और जो एडवोकेट होते हैं जिनके पास 10 साल से ज्यादा एक्सपीरियंस है ना, उन लोगों को भी हम एग्जेम्पशन दे रहे हैं। तो वो एग्जेम्पशन भी यहाँ पे इन्होंने ऐड किया है। इसको डिटेल में मैंने मेरे फर्स्ट चैप्टर के रिवीजन वीडियो में समझाया है, आपको वो नीचे टाइमलाइन में ना सीधा वन सेक्शन सेक्शन 150 दिख जाएगा, उसको जाके एक बार पूरा 150 रिवाइज कर लो, काम खत्म हो जाएगा। ठीक है, मैं रिपीट नहीं करना चाहता क्योंकि उससे किसी का भला नहीं होगा। ये जो पर्पल में ये दो चीजें जो है ना सर, ये चेंज है, आप ये दो पेज का प्रिंट मार लो, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, सिर्फ दो पेज का Amendment है। ठीक है, तो सर इसको ऐड कर लो, और अगर आप मॉड्यूल से पढ़ रहे हो, स्टडी मॉड्यूल से, तो पेज 1.45 है। अब सर सुनो सेबी एलओडीआर जिसमें सबसे ज्यादा Amendment है, ठीक है, और सेबी एलओडीआर का सारा Amendment जो है मैंने मेरे रिवीजन वीडियो में जो सेबी एलओडीआर का 3-4 दिन पहले ही डाला है, उसमें सारा Amendment डाला है। आपको उसमें से कुछ चीजें देखनी पड़ेगी जो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहला सर एप्लीकेबिलिटी देख लो, सबसे पहला एप्लीकेबिलिटी का प्रोविजन देख लो। और एप्लीकेबिलिटी के प्रोविजन में छोटे से चेंजेस हुए हैं, ऐसे नहीं पूरा चेंज हुआ है। जैसे कि अगर आप देखोगे तो मेरे नोट्स जिनके पास है ऑलरेडी, सेकंड पॉइंट अगर आप देखोगे नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज, वहां पे पूरा लंबा सा है, non convertible debentures, non convertible preference shares, ऐसे ऐसे हैं, उन्होंने काट दिया सब कुछ और बोला नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज की बात कर रहे हैं हम और किसी की बात नहीं कर रहे हैं। तो सर नॉन कन्वर्टेबल सिक्योरिटीज। उसके अलावा यहाँ पे नीचे इन्होंने एक और चीज ऐड किया है कि जब हम बोलते हैं ना टॉप थाउजेंड कंपनीज, टॉप टू थाउजेंड कंपनीज, तो हम मार्केट हम मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेसिस पे देखते हैं। अब शायद ऐसा भी हो सकता है कि हम मार्केट कैपिटलाइजेशन के बेसिस पे नहीं, आउटस्टैंडिंग लिस्टेड डेट सिक्योरिटीज के बेसिस पे देखें कि तुम्हारा कितना डेट लिस्टेड है, वो अमाउंट के बेसिस पे भी टॉप 100 देख सकते हैं। तो अगर हम देख रहे हैं ना टॉप 100, टॉप 1000, तो वो provision once applicable forever applicable हो जाएगा। मतलब एक बार लिमिट ब्रीच करोगे, एक बार टॉप 1000 में आ जाओगे तो once applicable forever applicable हो जाएगा। Sir again not a very important amendment, छोटा सा Amendment है, प्रिंट आउट करोगे तो उससे पढ़ लेना या नोट्स में लिख लेना।
अब sir risk management committee, risk management committee में काफी सारे कमिट, काफी सारे चेंजेस हैं। इसका सिंपल सोल्यूशन ये है कि मैंने सेबी एलओडीआर के वीडियो में रिस्क मैनेजमेंट कमेटी भी डिटेल में समझाया है, प्लीज वो जाकर के वीडियो देख लो। मैं आपको वीडियो देखने इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि इस वीडियो में मैं समझाऊंगा तो आपको वैसे भी कॉन्टेक्स्ट समझ नहीं आएगा, वहां जाके पूरा डिटेल में रिस्क मैनेजमेंट कमेटी कवर करवाया है, उसको कर लो, उससे आपका खत्म भी हो जाएगा। और ये दो पेज का प्रिंट है, आगे पीछे प्रिंट मार लो, आपके पास मटीरियल भी आ जाएगी। सर प्रिंट नहीं भी मारोगे, हाथ से लिख लोगे तो कुछ मेहनत नहीं होगी, याद भी हो जाएगा। Sir section 26 restrictions on the number of membership और ऑफ वेरियस कमेटी, यहां पे सर एक इनसिग्निफिकेंट सा चेंज हुआ है। ये जो पर्पल में आपको दिख रहा है, इन्होंने एक वर्ड ऐड किया है high value debt listed entities. Sir इन्होंने ना, इन्होंने जो एक्सक्लूड किया था, जब हम मेंबरशिप कैलकुलेट करते हैं कि भैया तुम कितने कमिटीज में, कितने कमिटीज में कौन से कंपनी के मेंबर हो सकते हो, तो हमने बोला था सिर्फ लिस्टेड कंपनी गिनेंगे, private company, foreign company, section 8 company नहीं गिनेंगे। उसमें इन्होंने बोला एक और कंपनी मत गिनना, कौन सी है, high value debt listed company, मतलब वो कंपनीज जिसकी बहुत हाई वैल्यू की डेट लिस्टेड है उनको भी मत गिनना। तुम नहीं बताते तो हम वैसे भी नहीं गिनते भाई, पर क्योंकि हाई वैल्यू डेट लिस्टेड अगर है तो वो लिस्टेड कंपनी में आ जाती है, तो उनको इंक्लूड मत करना, ऐसा ये कहना चाहता है। Sir report on corporate governance, ये चेंजेस आपके मोस्टली आपके मटेरियल में तो ये करे हुए हैं, इस पे आपको कोई एक्शन नहीं करना है। 21 days from the end of quarter filing होता है, जो आपके रेगुलेशन 27 में है कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस का रिपोर्ट कितने समय में फाइल होता है, 21 डेज। अगर आपके नोट्स में 15 डेज लिखा है उसको काट के 21 डेज कर दो। और last non again not an important amendment, export of goods and services. Export of goods and services में सर एक पॉइंट होता है कि अगर आपने एडवांस पेमेंट ले लिया है, किससे, अगर बाहर आप एक्सपोर्ट करने वाले हो लेकिन एडवांस पेमेंट लिया है तो एडवांस पेमेंट में इंटरेस्ट लग सकता है। अगर लगेगा ना तो वो रेट जो है वो लाइबोर प्लस वन परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, लाइबोर प्लस वन परसेंट। लेकिन इन्होंने ये बोला लाइबोर के अलावा कोई और अदर एप्लीकेबल बेंचमार्क भी है ना तो वो भी देख सकते हो, अदर एप्लीकेबल बेंचमार्क से एक परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो ब्रॉडली सर आपको ब्रैकेट में सिर्फ और अदर एप्लीकेबल बेंचमार्क ऐड करना है। उसके अलावा सर ये जो चीज है फेमा वाला, ये आपके मटेरियल में नहीं है तो इसको ऐड कर लो। उसके अलावा ये दो पेज का बस प्रिंट कर लो। इसके अलावा कोई भी चेंजेस नहीं है, कोई भी टेंशन नहीं लेना है। रिविजन वीडियोस देखते रहो क्योंकि अगर छोटी मोटी कुछ करेक्शंस होंगे तो वो वीडियो में मिल जाएगा, लेकिन ऐसा कोई मटेरियल चेंजेस नहीं है जो मैं आपको you know कुछ कंपाइल करके दे सकूं। ये दो पेज मोर देन इनफ है, ठीक है। I hope you like the video, I hope this was relevant. मैं ज्यादा जल्दी भगाना नहीं चाहता था, but at the same time मैं वही चीजें नहीं समझाना चाहता था। आपको बस एक ओवरव्यू चाहिए था कि भाई क्या-क्या चेंजेस हुए, क्या मैंने सारे कैप्चर कर लिए, ये आपको ओवरव्यू मिल गया। अब आप सही जगह से उसको जाके पढ़ सकते हो और अगले रिवीजन में ध्यान रख सकते हो, ठीक है। अगर आपको ये मटीरियल चाहिए तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। Thanks a lot for watching. Do click on the like button before you go. Thank you guys. Bye bye.